दिल्ली विधानसभा में दिल्ली के उपराज्यपाल Vinay Kumar Saxena के इस्तीफे की मांग को लेकर आम आदमी पार्टी के विधायकों ने विधानसभा परिसर में Mahatma Gandhi की मूर्ति के सामने धरना प्रदर्शन किया।
दिल्ली का एलजी चोर है।
आम आदमी पार्टी के विधायकों ने खादी ग्रामोद्योग में उप राज्यपाल द्वारा किए गए 1400 करोड़ रुपए के घोटाले की निष्पक्ष जांच की मांग को लेकर विधानसभा में प्रदर्शन किया। विधायकों की मांग है कि घोटाले की जांच पूरी होने तक दिल्ली के उपराज्यपाल संवैधानिक पद को छोड़ दें। आम आदमी पार्टी के मुख्य प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज ने कहा कि नोटबंदी में गैर कानूनी तरीके से ब्लैक मनी को व्हाइट कराने का काम खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन में हुआ है। इसकी निष्पक्ष जांच केंद्र सरकार कराए। विधानसभा में गांधी जी की प्रतिमा के नीचे शाम सात बजे आम आदमी पार्टी के विधायक बैठे और रात भर परिसर में ही रुके। वहीं आम आदमी पार्टी की विधायक आतिशी ने CBI निदेशक से मिलने का समय भी मांगा है।
नोटबंदी का कौन दलाल? नोटबंदी का कौन दलाल?